जय हिंद दोस्तों, मैं आपका दोस्त अभिषेक आपका UP triple C exam cracker में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज ये युवा कल्याण के लिए UP special बैच चलाया जा रहा है, ठीक दोस्तों। तो जितने भी संभावित क्वेश्चन उठते हैं, ठीक, तो इसको दो तीन पार्ट में बांटा गया है। तो चलिए दोस्तों आज ये दूसरा पार्ट है, इसके पहले एक पार्ट आप देख सकते हैं, आ, मैंने डाला था, ठीक। तो चलिए देखते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन दोस्तों है, गोरखपुर में को मिला एम्स, ठीक। तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के अथक प्रयास के द्वारा गोरखपुर में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स का निर्माण कार्य किया जा रहा है, ठीक दोस्तों। 750 बेड वाले इस जो अस्पताल की लागत है वो सत्रह सौ करोड़ रुपए है और लगभग दोस्तों ये तीस परसेंट कार्य खत्म हो चुका है। अगला क्वेश्चन, प्रदेश में टेली मेडिसिन और टेली पैथोलॉजी के माध्यम से अब दवाएं मतलब सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएंगी और इसका जो मेन मोटिव है वो है गर्भवती महिलाओं, वरिष्ठ नागरिकों और दिव्यांगजनों और मानसिक रोगियों को उचित उपचार सुविधा के द्वारा पहुंचाना। अगला है, प्रदेश में अड़सठ जनपदों के जिला पुरुष चिकित्सालय व मेडिसिन कॉलेजों में कुपोषित बच्चों के उपचार हेतु पोषण पुनर्वास केंद्र स्थापित किए जा रहे हैं और अब बासठ महिला चिकित्सालयों में भी न्यू बर्थ केयर यूनिट स्थापित किए जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, दिव्यांगों के लिए चिकित्सा अनुदान। दिव्यांगों को, जैसे दिव्यांगों को जो चिकित्साएं मुहैया करानी या मान लीजिए उनके कान में कोई दिक्कत हो या उनके जो उपचार में नए नए सामान सामग्री होती है तो उसका जो अनुदान आता था पहले आठ हज़ार आता था, अब सरकार ने उसको बढ़ाकर दस हज़ार कर दिया गया है। और बड़े जो बाधित रोगों क्लैटिकल इम्प्लांट सर्जरी हेतु अनुदान राशि प्रति सर्जरी छः लाख रुपए कर दी गई है, ठीक। और भरण पोषण अनुदान जो है वो पहले तीन सौ रुपये जो भत्ता मिलता था अब उसको पाँच रुपये प्रतिमाह कर दिया गया है दिव्यांगजनों के लिए। अगला क्वेश्चन है, कुपोषण के विरुद्ध जो मुहिम छेड़ी गई सबसे बड़ी यही है कि अब उनतालीस जनपदों को एक चिन्हित कर दिया गया है और उनमें से जो जीरो से लेकर छः बीच के आयु के लड़के हैं उनको चिन्हित करके उनका भरण पोषण किया जाएगा और उनको इस माइक्रो प्ला, प्लान के तहत उपचार किया जाएगा। ये कुपोषण के खिलाफ बहुत अच्छी योजना है कि एक प्रकार से उन्होंने सबसे ज़्यादा अति पिछड़े जो कुपोषण वाले ज़िले हैं उनको उन्होंने चिन्हित कर लिया है और ये अभियान अब चलाया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, डायलिसिस के लिए सरकार ने एक अच्छी सेवा लाई है, ठीक। अब इनको जो गरीब बीपीएल परिवार के लोग हैं, अगर मान लीजिए किडनी किडनी से संबंधित कोई रोग हो जाता है तो जो डायलिसिस कराया जाता है उसको अब सरकार मुफ्त में मुहैया सुविधा कराएगी। और इसकी एक हिस्सेदारी भी दोस्तों, इसलिए मैंने अंडरलाइन कर लिया है क्योंकि लेखपाल में अक्सर पिछली बार भी क्वेश्चन आता है कि हिस्सेदारी हिस्सेदारी कितनी है, तो इसमें साफ-साफ लिखा है कि साठ परसेंट हिस्सेदारी जो है वो केंद्र सरकार की रहेगी और चालीस परसेंट हिस्सेदारी राज्य की रहेगी, ठीक। अगला क्वेश्चन है, यूपी में आपको पता ही होगा, जेई एक बार गोरखपुर में जो कांड हुआ था, लगभग थर्टी लड़के मतलब तीस लड़के जो हैं वो एक ही दिन में मतलब मर गए बेचारे। तो ये सबसे बड़ी प्रकोप दोस्तों वो जेई का था। तो जापानी इन्सेफेलाइटिस, ठीक, इसकी वजह से बहुत ही लड़कों की मौत होती है, खासकर तराई के क्षेत्रों में। तो उसके लिए सरकार द्वारा और यूनिसेफ द्वारा भी मुहिम चलाई जा रही है। तो एक योजना है दस्तक, दस्तक योजना। तो दस्तक योजना जो है वो चलाया जा रहा है। इसका जो मेन उद्देश्य है इन तीव्र इंसेफेलाइटिस सिंड्रोम एवं जापानी इंसेफेलाइटिस तथा दिमागी बुखार की रोकथाम के लिए, इसके उपचार के लिए लोगों को जागरूक करना। और यूनिसेफ द्वारा भी इसका सहयोग सबसे ज़्यादा मतलब प्राप्त हुआ है। और इस जो अभियान है दस्तक अभियान, इसका जो स्लोगन है दरवाज़ा खटखटाओ, ए ई एस और जे ई को भगाओ, ठीक, ये आ सकता है, इसलिए मैंने इसको दिखा दिया आपको। अगला क्वेश्चन है, अब अब की पद्म विभूषण, पद्मश्री और पद्म भूषण, तो तीन पुरस्कार आपको पता ही होगा कि तीन पुरस्कार मिलते हैं। तो पहला होता है पद्म विभूषण, ठीक, ये सबसे बड़ा होता है तीनों पुरस्कारों में। तो अब की उत्तर प्रदेश में इस पुरस्कार में कोई भी किसी व्यक्ति को पुरस्कार नहीं प्राप्त हुआ, ठीक। अगला पद्म पद्म भूषण होता है, ठीक, ये पद्म भूषण भी किसी मतलब अपने उत्तर प्रदेश के नागरिक को नहीं मिला है, लेकिन पद्मश्री मिला है, ठीक। पद्मश्री श्री मोहन स्वरूप भाटिया, श्री अनवर जलालपुरी मरणोपरांत, ठीक, ये मरने के बाद इनको मिला है। और इन्हें जो मिला है वो शिक्षा एवं साहित्य मिला है। और श्री भागीरथी प्रसाद त्रिपाठी, इनको शिक्षा और साहित्य मिला है। और ढेर सारे पुरस्कार भी, जैसे हिंदी संस्थान अब देगा बीस साहित्य भूषण सम्मान, तो ये देगा, ठीक है, लेकिन इसकी राशि याद कर लीजिए, राशि हमेशा पूछता रहता है। तो इसकी जो राशि है वो पचास हज़ार से बढ़ाकर एक लाख रुपए कर दी गई है, ठीक। और अब जो है इस संस्थान का, जो हिंदी संस्थान का नाम जो हो जाएगा वो मदन मोहन मालवीय संस्थान हो जाएगा, ठीक। ये साहित्य भूषण सम्मान का इसमें लिखा है, माफ़ कीजिए दोस्तों, इसे अब पंडित मदन मोहन मालवीय विश्वविद्यालय स्तरीय सम्मान के नाम से जाना जाएगा, ठीक। ये जो साहित्य भूषण सम्मान है ये अब जो है पंडित मदन मोहन मालवीय विश्वविद्यालय स्तरीय सम्मान के नाम से जाना जाएगा। अगला है हुडको अवार्ड, ठीक। अब देखिए दोस्तों हुडको अवार्ड क्या है। हुडको अवार्ड प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत दोस्तों दिया गया है। तो हुडको अवार्ड जो अक्सर घर बनाने के लिए दिया जाता है, जो अच्छा काम करते हैं, ठीक। तो इसमें जो लिखा है प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत एक वर्ष में रिकॉर्ड आवास बनाने के लिए 25 अप्रैल 2018 को उत्तर प्रदेश को हुडको अवार्ड दिया गया। तो दोस्तों आपको मैं बताने में बहुत अच्छा हर्फ लगा है कि उत्तर प्रदेश खासकर इस काम में तो अच्छा मतलब आगे आ गई है। इन्होंने इनका जो कोटा होता है दोस्तों, आपको बताओ 2022 तक सभी लोगों को घर देने का वो संकल्प लिया गया है, ठीक, 2022 तक। अब 2022 तक लिया गया है तो इसके लिए जो प्रधानमंत्री आवास योजना चलाई जा रही है, तो प्रधानमंत्री आवास योजना अभी तक पूरा जो कंप्लीट हुआ है वो 40% भी नहीं हुआ है, ठीक। और उत्तर प्रदेश वालों ने अपना जो कोटा है दोस्तों वो 60% पूरा कर चुके हैं। 60% से भी ज़्यादा दोस्तों, लगभग 65% इस वक्त हो चुके हैं। तो ये अच्छी बात है। तो उम्मीद है दोस्तों 2020 तक आते आते ही ये अपना पूरा कोटा कंप्लीट कर लेंगे, अगर ऐसे चलता रहा तो, बीच में कुछ हुआ ना तो। अगला है कैफ़ी आज़मी अवार्ड। प्रसिद्ध हिंदी कवि राजेश जोशी और फिल्मी गीतकार व शायर हसन कमाल को वर्ष 2018 का कैफ़ी आज़मी पुरस्कार दिया गया, ठीक। बेगम अख्तर पुरस्कार ये संगीत के लिए दिया जाता है और इसको जो आपकी प्रदान किया गया है वो पंडित धर्मनाथ मिश्र और उस्ताद सखावत हुसैन खां को बेगम अख्तर पुरस्कार सम्मानित किया गया। अगला क्वेश्चन है कि इलाहाबाद में आपको पता होगा हिंदुस्तानी एकेडमी, ठीक है, है और ये संगीत के और उसके साहित्य लेखन लेखन के लिए देती है। सॉरी दोस्तों, लेखन और साहित्यकारों को दिया जाता है, ठीक। तो अब की ये जो है नया पुरस्कार शुरू कर रही है और उसका नाम जो होगा वो योगी आदित्यनाथ के गुरु गुरु गोरखनाथ, ठीक। आपने गोरखनाथ मंदिर का नाम भी सुना होगा, तो गोरखनाथ नंबी नंबर मतलब इन्हीं के नाम पे है, ठीक। और ये नाथ संप्रदाय के हैं और योगी आदित्यनाथ भी इन्हीं के संप्रदाय के हैं, ठीक। और इसमें देखिए लिखा भी है श्री गुरु गो गोरखनाथ को आदिकाल का पहला कवि कहा जाता है, ठीक। और दोस्तों इसके अलावा भी ये इलाहाबाद एकेडमी जो है, हिंदुस्तान एकेडमी, ये और पुरस्कार भी मतलब आपको प्रदान करती हैं लोगों को। तो ये है गोस्वामी तुलसीदास एकेडमी सम्मान, भारतेंदु नाट्य एकेडमी पुरस्कार, महावीर प्रसाद एकेडमी पुरस्कार, मीराबाई एकेडमी पुरस्कार, फिराक गोरखपुरी एकेडमी पुरस्कार। तो ऐसे हैं, ठीक। इसमें लिखा है 5 लाख के सर्वोच्च गुरु गोरखनाथ सम्मान के अलावा एकेडमी द्वारा जो पुरस्कार दिए जाएंगे वे हैं, ठीक। ये ढेर सारे पुरस्कार दिए जाते हैं। अगला है क्वेश्चन दोस्तों, इसमें दो हैं, लक्ष्मण सम्मान विजेता। तो लक्ष्मण सम्मान विजेता कभी नहीं आता, आपको भी पता होगा जो लड़के देते हैं एग्जाम, लेकिन अगर आपको मन कहे तो आप देख सकते हैं इस वीडियो को स्टॉप करके, ठीक। लेकिन रानी लक्ष्मीबाई सम्मान हमेशा आता रहता है। तो अब की जो मिला है एथलेटिक्स के लिए श्री सुधा सिंह को, ठीक। अगला सीमा पुनिया एथलेटिक्स की हैं और हॉकी से मिला है कुमारी वंदना कटारिया और प्रीति दुबे को हॉकी से मिला है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है कि अभी हाल ही में जो है 5 लोगों को सम्मान दिया गया, वो किस लिए दिया गया है? तो इन्होंने दोस्तों गोल्ड कोस्ट हुआ था राष्ट्रमंडल खेल या कॉमनवेल्थ जो कह सकते हैं आप, ठीक।
ये कॉमनवेल्थ गेम जो हुए थे इन्होंने अच्छा मतलब पदक जीता था। और देखिए पदक भी लिखा है, जीतू राय निशानेबाजी में पाए थे, ठीक, और पूनम यादव गोल्ड पाए थे वेट लिफ्टिंग में, भारोत्तोलन, सीमा पुनिया डिस्कस थ्रो मतलब चक्का छेपड़, दिव्या कार काकरन कुश्ती में, ठीक, और रवि कुमार निशानेबाजी में। तो इन लोगों को सम्मानित किया गया है और धनराशि, ये धनराशि पूछा जा सकता है। तो बारह खिलाड़ियों को one point nine five crore रुपए प्रदान किए गए हैं, जिनमें से गोल्ड पदक प्राप्त करने वालों में पचास पचास लाख रुपए, सिल्वर पदक विजेता को तीस लाख रुपए और कांस्य पदक वालों को पंद्रह पंद्रह, जबकि अन्य वाले जो थे मतलब जो सिर्फ खेलने गए थे उनको प्रोत्साहन राशि जो है पाँच पाँच लाख रुपए प्रदान की गई है। ठीक है, तो दोस्तों ये मेरे वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और कुछ देर बाद आपको एक नया वीडियो और मिल जाएगा, तो इसीलिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।